अर्श बका की हकीकत माहे लिखी कतेब वेद, खोले जमाने का खावंद और खोल न सके कोई भेद, और खोल न सके कोई भेद, लिख्या वेद कतेब में।
प्राणेश्वर अक्षरातीत ने इस श्रृंगार ग्रंथ में अपने नख से सिख तक की शोभा का वर्णन चार बार किया है। यह श्रृंगार ग्रंथ हमें मारिफत के दरवाजे पर ले जाता है। मारिफत किसको कहते हैं? जिसमें हमारे और धनी के बीच में कोई पर्दा नहीं रह जाता, दोनों एक स्वरूप हो जाते हैं। और यही वह ग्रंथ है जिस पर जागनी ब्रह्मांड का मुद्दा खड़ा है। खेल का कारण जो बना था अक्षरातीत के द्वारा अपनी पूर्ण पहचान देने का, जिसके लिए रब्त हुआ था, उसमें बिना श्रृंगार ग्रंथ के यह निर्णय ही नहीं हो सकता था कि रूहें राज्य के ही स्वरूप हैं। और इस ग्रंथ में जो ये चौपाई आती है, अर्श बका की हकीकत माहे लिखी कते वेद, खोले जमाने का खामंद और खोल न सके कोई भेद। जब से ये सृष्टि पैदा हुई है, एक अरब छियानवे करोड़ आठ लाख तिरपन हजार एक सौ बाईस वर्ष हो गए हैं इस सृष्टि को। और सृष्टि के प्रारंभ से ही वेद का प्रकटन हुआ, उसकी व्याख्या में उपनिषद लिखे गए, दर्शन शास्त्र लिखे गए, न जाने कितने कुंतलों वजन के ग्रंथ लिखे गए। कते परंपरा में तौरेत इंजील जबूर का अवतरण हुआ, किंतु यह वाणी अक्षरातीत की इस ब्रह्मांड में प्रकट हुई है। और वाणी के लिए क्या कहा जा सकता है कि ये क्या है? अक्षरातीत के हृदय में इल्म का अनंत सागर जो उमड़ रहा है, उस सागर की एक बूंद महामती जी के ध्यान हृदय में आती है और वो स्वयं सागर बन जाती है। किन एक भी बूंद न पाइया रसना भी बचन, ब्रह्मांड धनियो खोजिया जो कावे त्रैगुण। इस ब्रह्मवाणी का एक रस पाने के लिए ब्रह्मा विष्णु महेश भी तरसते रह गए। क्यों? कि कोई चौदह तब को बका का कोई बोलिया न एक हरफ, ये सब कुछ बातें ठीक हैं, लेकिन यदि हम इस ब्रह्मवाणी को संसार के सामने प्रस्तुत नहीं कर सकेंगे तो क्या होगा? संसार तो प्यासा ही रह जाएगा। यह वाणी अक्षरातीत के हृदय में जो इल्म के अनंत सागर उमड़ा करते हैं, उसको इस संसार के धरातल पर प्रस्तुत करती है और यहीं बैठे बैठे परम धाम की राह दिखाती है। इसलिए तो कहा गया कि हक इलम जित पहुंचिया तित अर्श हुआ दिल हक। आप जितने सुंदर साथ बैठे हैं, आपको जब तक तारतम्य ज्ञान का प्रकाश नहीं मिला था, संभव है आप भी जड़ पदार्थों की पूजा करते रहे हों, वृक्षों की पूजा करते रहे हों, नदियों तालाबों की पूजा करते रहे हों। लेकिन जब इस तारतम्य ज्ञान का प्रकाश मिल गया तो आप किसी भी कीमत पर एक अक्षरातीत के सिवाय अन्य किसी को अपना प्राण वल्लभ नहीं मान सकते। सूर्य उगता है सारे संसार के लिए, हवा बहती है सबके लिए, चंद्रमा प्रकाशित करता है सारे संसार को। उसी तरह से प्राणनाथ आए हैं, सारे संसार के लिए आए हैं, वेद के लिए भी आए हैं, कतेब के लिए भी आए हैं। क्या कहा है धामधनी ने अपनी ब्रह्मवाणी में? मुस्लिम को मुस्लिम की, हिंदुओं को हिंदुओं की तरह ये समझे सब अपनी अपने जब आए इमाम आखिर। सारा संसार ये बाट देख रहा था कि हम जान जाएं कि सच्चिदानंद परब्रह्म कौन है, कहाँ है, कैसा है। संसार तो प्यासा है। आप देखेंगे राधा स्वामी मत में दस लाख लोग इकट्ठे हो जाते हैं उनके वार्षिकोत्सव पर, और हिंदू समाज की देखा जाए तो कुंभ में करोड़ों लोग पहुंचते हैं। किस आस्था के साथ? कि किसी भी तरह से हमको इस भव सागर से कोई पार कर दे। किन माया पार न पाया, किन कहियो न मूल वतन, स्वरूप न कहियो कहो ब्रह्म को, कहे उत चले ना मन वचन। अब सोचिए संसार कितना प्यासा है सच्चिदानंद परब्रह्म को पाने के लिए, और अक्षरातीत आए हैं इस संसार में कोई संप्रदाय चलाने के लिए नहीं। हमसे भूल कहाँ होती है, हम एक छोटा सा संप्रदाय बना करके बैठ जाते हैं। हम भूल जाते हैं कि यह ब्रह्मवाणी सारे ब्रह्मांड को पवित्र करने के लिए आई है। वेद कतेब के जो अनुयायी हैं उनको ब्रह्म, उनको परम सत्य का प्रकाश करने के लिए परम धाम की आत्माएं आई हैं। यदि आप एक छोटा सा संप्रदाय बना लेंगे और कहेंगे कि हमारे लिए कंठी का महत्व है, तिलक का महत्व है, हमारा मंत्र ये है, हम वेद को कुछ नहीं समझते, कतेब को कुछ नहीं समझते, तो संसार आपकी बातों की महत्ता क्यों समझेगा? इस संसार में आने के बाद तो सबके हृदय को जीतना पड़ेगा। ये तो गत संसार की जो खेचा खेच करत, अपन तो साथी धाम के है हम में नूर मत। नूर मत का अर्थ क्या होता है? तारतम ज्ञान का प्रकाश। ये तारतम ज्ञान का प्रकाश कहाँ से आया है? ये नूर आगे थे आया अक्षर ठौर के पार, ये सब जाहिर कर चलिया आया निज दरबार।
अक्षर ठौर के पास परम धाम से इस तारतम्य ज्ञान का प्रकाश आया है। कहने वाले कौन है? स्वयं अक्षरातीत। तो अक्षरातीत के ही हुक्म से ये ब्रह्मांड बना है। अक्षरातीत के हुक्म से वेद कतेब का अवतरण हुआ है। तो प्रश्न यह है, क्या अक्षरातीत हमें ये शिक्षा तो नहीं देंगे कि हम वेद कतेब से घृणा करें? जैसे कोई पतिव्रता पत्नी हो, अपने पति के लिए अपने प्राण समर्पित करती है, लेकिन पड़ोसियों को अपशब्द तो नहीं कहती। उसी तरह से हमारा भी नैतिक उत्तरदायित्व है। हमारी अगाध श्रद्धा होनी चाहिए वाणी के प्रति। वाणी का एक एक शब्द हमें अक्षरातीत का कथन लगना चाहिए और है। लेकिन आप जा कर के देखें तो सिख वाले, सिख पंथ को मानने वाले सिख लोग अपनी गुरुवाणी की कितनी इज्जत करते हैं। एक बार जो इंग्लैंड में सरदार लोग रहते हैं, उनके गुरु ग्रंथ साहब पुराने हो गए थे, तो उनको वहाँ से अमृतसर लाने के लिए उन्होंने बोइंग विमान ही बुक करा लिया है। हम सुंदर साथ तो ऐसा नहीं कर सकते। वे देखिए अपने घरों में गुरु ग्रंथ साहब की कितनी इज्जत करते हैं। हम जरूर वाणी को राजी का ज्ञानमय स्वरूप मानते हैं, हम राजी मानकर आरती पूजा जरूर करते हैं, लेकिन सरदार लोग जितना गुरु ग्रंथ साहब की इज्जत करते हैं, हमारे मन में कहीं ना कहीं ये भाव तो होना चाहिए कि हमें वो प्रतिद्वंदी ही नहीं है, हमें वो कड़ी टक्कर दे रहे हैं। हम सुंदर साथ तो अटैची में स्वरूप साहब भरकर पैरों के नीचे रख लेते हैं और अपनी सीट पर ऊंचे बैठ जाते हैं। सरदार ऐसा नहीं कर सकते। तो आप सोचिए, एक मुस्लिम कुरान पर अगाध श्रद्धा रखता है, एक हिंदू जो वेद पढ़ता है, वेद के लिए प्राण देने को राजी होता है, एक सरदार अपने ग्रंथ साहब पर अटूट श्रद्धा रखता है। आखिर उनमें परम धाम की आत्माएं होंगी। और यदि हम ये कहेंगे कि वेद की कोई आवश्यकता नहीं है, संस्कृत की कोई आवश्यकता नहीं है, कुरान की कोई आवश्यकता नहीं है, तो संसार हमारी बात क्यों सुनेगा? क्योंकि हमने तो प्रणामी धर्म बना लिया या निजानंद संप्रदाय बना लिया, हम सबके लिए नहीं बन पा रहे हैं। सूर्य एक जड़ पदार्थ है, सूर्य सबके लिए है, हवा सबके लिए है, जल सबके लिए है, लेकिन हम सबके लिए नहीं हो पा रहे हैं। हम राज्य को एक कैदी बना दे रहे हैं कि इसी संप्रदाय के हैं, ब्रह्मवाणी भी इसी संप्रदाय की है, तो इस ये ब्रह्मवाणी पसरसी चौदह भवन का कथन कहाँ से सार्थक होगा? हमें अपने हृदय को उदार बनाना पड़ेगा। और एक बात मैं सबसे कहना चाहूँगा, देखिए एक ही चौपाई आती है कि लौकिक नाम दो मेट के करसी नयो ठाट, तो इसका तीन तरह से अर्थ किया जाता है। और जानते हैं जो अर्थ करने वाले होते हैं सत्य को जानते हैं, लेकिन जानबूझकर खींचातानी करके अर्थ का अनर्थ किया जाता है। कलश में एक चौपाई आती है, जाको नामे संस्कृत तो, तो संशय है कि कृत, इसका अर्थ करने में गड़बड़ी की जाती है।
संस्कृत संशय के कृत्य नहीं है, बनाई जा, बनाई जाती है जानबूझकर। जैसे मैं अभी आपको वाणी का उदाहरण देता हूँ। लौकिक नाम दो मेट के करसी नयो ठाट। एक पक्ष क्या कहेगा? दो नाम श्री कृष्ण और श्री देवचंद का लौकिक नाम है, असली नाम प्राणनाथ है, श्री श्री जी है, श्री राज है। बात सही है। लेकिन दो वर्ग और भी हैं। एक वर्ग क्या है, क्या कहेगा? स्वर्ग और नरक। एक वर्ग क्या कहेगा? वेद और कतेब के नाम। हिंदू और मुस्लिम के नामों को मिटाकर एक नाम श्री कृष्ण जी का दिया। अब कह तो तीनों वर्ग रहे, तीनों की दावेदारी है कि हमारा ही अर्थ सही है। सब जानते हैं कि सत्य क्या है, असत्य क्या है, लेकिन क्या जो स्वर्ग और नरक कह रहे हैं, जो हिंदू और मुस्लिम कह रहे हैं, क्या आपकी बात को मानने के लिए तैयार है कि देवचंद जी और श्री कृष्ण के लौकिक नाम को मिटाकर अपना सही नाम दिया? नहीं। उसी तरह से जब विद्वानों के अंदर पक्षपात की प्रवृत्ति आ जाती है, अपने अहंग की प्रवृत्ति आ जाती है, तो जानबूझकर संस्कृत साहित्य में खींचातानी की जाती है। अन्यथा अपनी अंतरात्मा की आवाज से कोई देखेगा तो वेद में कोई घोटाला नहीं हो सकता। एक अक्षर भी यदि आप हेराफेरी करेंगे तो पकड़ में आ जाएगा कि इस मंत्र में घोटाला किया गया है। लेकिन अर्थ का अनर्थ किया जाता है। जैसे आज सारे संसार में कुरान के नाम पर ही दंगा फसाद फैल रहा है। आतंकवाद की जड़ में कौन है? कुरान की गलत व्याख्या। और जब तक ये गलत व्याख्या होती रहेगी तब तक न जाने एक I S I S नहीं, कितनी I S I S जैसी संस्थाएं पैदा होती रहेंगी जो खून की नदियां बहाती रहेंगी। पहले से होता रहा है, आज से नहीं है। धर्म ग्रंथों का उल्टा अर्थ करके समाज को विनाश की तरफ ले जाना, ये मानसिकता रही है। बाइबल का भी अर्थ गलत किया जाता है और अनजाने में नहीं, जानबूझ करके किया जाता है। जैसे अभी देखिए, कुछ वर्षों पर जगनपुरी के शंकराचार्य ने कह दिया था कि ब्राह्मण के अतिरिक्त अन्य किसी को भी वेद पढ़ने का अधिकार नहीं है। शूद्र भी नहीं पढ़ेगा, शूद्र तो पढ़ेगा ही नहीं, स्त्री पढ़ेगी भी नहीं, वैश्य भी न पढ़े, क्षत्रिय भी नहीं पढ़े, तब तो राम भी अनपढ़ रह जाएंगे। और स्त्री यदि न पढ़े तो मानधाता ये गार्गी कहाँ से आएगी? गार्गी जैसी विदुषियां, अपाला घोषा जैसी विदुषियां जिन्होंने समाधि अवस्था में साक्षात्कार किया, वो कहाँ से पैदा होंगी? वेद में नहीं लिखा है, लेकिन शंकराचार्य हिंदू समाज के, सनातन समाज के एक स्तंभ है। उन्होंने कह दिया तो उनके अनुयायियों ने मान लिया। उसी तरह से हम सुंदर साथ भी इन चौपाइयों को वास्तविक रूप में प्रस्तुत नहीं कर पाते कि जाको नाम है संस्कृत सो तो संशय के कृत। अभी आपने चौपाई सुना, जो लो ताला खुला खुले नहीं द्वार अथर्वन कतेब, तरफ न पाई किन बका, ना कुछ खेल फरेब। जो लो ताला खुले नहीं द्वार अथर्वन कदे। अथर्ववेद में ये वर्णन है परमधाम कैसा है, परमधाम की ब्रह्मपुरी कैसी है। सारे ग्रंथ पढ़ जाइए, कहीं वर्णन नहीं है, लेकिन केवल अथर्ववेद है जो कहता है कि ब्रह्मपुरी पर पूरा एक सूक्त है, एक दो मंत्र नहीं है, पूरा सूक्त ही है जिसको केन सूक्त कहते हैं। उसी नाम से केनोपनिषद भी बना है। मुंडक उपनिषद में क्या लिखा है? दिव्य ब्रह्मपुरे ही ऐसा ब्रह्म आत्मा प्रतिष्ठितम। दिव्य ब्रह्मपुर में ब्रह्म पर ब्रह्म है, ये नहीं लिखा है कि माया में पर ब्रह्म है। आप सोचिए, आप सुंदर साथ जन्म से प्रणामी हैं, सुंदर साथ है, तो आपको बचपन में बता दिया जाता है कि राज्य श्यामा जी हमारे धाम धनी। जो एक वैदिक परिवार में पैदा हुआ हो, जो बचपन से ही गायत्री मंत्र का जप कर रहा हो, हवन कर रहा हो, उसकी भी तो आप जैसी निष्ठा होगी अपने इष्ट पर। आप उसको डंडे मारकर कहेंगे कि तुम झूठ हो, हमारी वाणी को मानो, हमारा तारतम्य पढ़ो, वो क्यों पढ़ेगा? यदि कोई मुस्लिम जन्म से ही है तो उसको जन्म से ही कुरान पढ़ना सिखाया जाएगा। ये आपका कर्तव्य है कि तारतम्य ज्ञान के प्रकाश में आपको उस वेद से उसको समझाना पड़ेगा कि एक अक्षरातीत कौन है, अक्षरातीत कहाँ है, अक्षरातीत कैसा है, और उसको पाने के लिए आपको वेद से प्रमाण देने पड़ेंगे तारतम्य ज्ञान के प्रकाश में। इसलिए कहा है तीनों वेदों ने ये कहा, वेद अथर्वन सबको सार, ये वेद कुली में आखिर उतारे त्रिगुण को पार। ये वेद, ये वेद क्या है? स्वसंवेद। स्वसंवेद का अर्थ क्या होता है? आत्मवेद, जिसमें केवल आत्मा की विवेचना हो और परमात्मा की विवेचना हो। जो ये चारों वेद हैं इनमें सारा ज्ञान है, भौतिक विद्या भी है, अध्यात्म विद्या भी है, विज्ञान भी है, सब कुछ है, लेकिन ब्रह्मवाणी में केवल आत्मा की व्याख्या है और परमात्मा की व्याख्या है। हवे पहला मोह जननी से लेकर मोहम्मद उम्मत करी रोशन तक केवल ये बताया गया है अक्षरातीत कौन है, अक्षरातीत कहाँ है, अक्षरातीत कैसा है, उसको पाने का मार्ग क्या है, हम कौन हैं, आए कहाँ से हैं, और इस संसार और शरीर को छोड़ने के बाद जाना कहाँ है। अध्यात्म का मूल तत्व यही है। और इन अठारह हजार सात सौ अंठावन चौपाइयों में इन्हीं तथ्यों पर प्रकाश डाला गया। हम इनको पढ़ते हैं, चिंतन करते हैं, दूसरों को सुनाते हैं, तो हमारा हृदय भी तो वैसे ही महान होना चाहिए जैसे अक्षरातीत का हृदय है। वाणी क्या कहती है? लाडलियां लाहूत की जाकी असल चौथी आसमान, बड़ी बड़ाई इनकी जाकी सिफत करे सुबान। संसार किसकी महिमा गाता है? अक्षरातीत की। और अक्षरातीत किसकी महिमा गाते हैं? परमधाम की आत्माओं की। अक्षरातीत परमधाम के उन आत्माओं की महिमा गाते हैं जिनकी नज़र आपके इन तनों पर पड़ी है और उनको इस संसार में ब्रह्म सृष्टि कह रहे हैं, सुंदर साथ कह रहे हैं। जिन्होंने सुंदर साथ कहलाना शुरू किया है, कहला रहे हैं, क्योंकि हम तारतम्य वाणी, वाणी का अनुशीलन कर रहे हैं, श्री देवचंद जी के द्वारा बताए हुए मार्ग का अनुसरण कर रहे हैं, तो हमारी वाणी में वैसी ही कोमलता होनी चाहिए, हमारे हृदय में वैसा ही विशालता होनी चाहिए कि हम सारे संसार को अपने में समेट लें। आप देखिए, एक नाला था, एक जब वो न, झील में गिरने लगा, झील ने कहा कि नहीं, तुम बहुत गंदे हो, तुम्हारे पानी से बदबू आती है, मेरे में न गिरो, नहीं तो मेरा पानी गंदा हो जाएगा। नाला सोचा कि चलो झील ने मुझे नहीं शरण दी, झील तो किनारे बैठी रह गई। नाले ने शरण ले लिया गंगा का, गंगा में जाते ही वो गंगा कहलाने लगा और समुद्र में गिरकर वही नाला समुद्र हो गया। तो आप सोचिए, आप कौन है? कोट ब्रह्मांड जाके पलथे पैदा सो चाहे हमारा दंशन, आपकी शोभा ऐसी दी गई है। तो आपको किसी भी स्थिति में न वेद से घृणा करनी चाहिए, न संस्कृत से घृणा करनी चाहिए। ये संस्कृत भाषा क्या है? आप जो गुजराती बोलते हैं ये कहाँ से पैदा हुई है? संस्कृत से पैदा हुई है। वैदिक संस्कृत से प्राकृत संस्कृत निकली, प्राकृत भाषा निकली, लौकिक संस्कृत, लौकिक संस्कृत से प्राकृत संस्कृत निकली, प्राकृत भाषा जिसको जैन और बौद्ध ने अपनाया, और उसी प्राकृत भाषा का अपभ्रंश हुआ व्याकरण का ज्ञान न होने से, तो ये गुजराती, मराठी, तमिल, मलयालम, कन्नड़, हिंदी, अरबी, ये जितनी भाषाएं भारत की हैं, पंजाबी हुआ, नेपा, नेपाली भाषा ले लीजिए, आसामी भाषा ले लीजिए, बंगला ले लीजिए, सब हिंदी भाषा से निकली है। और सबकी लिपि एक कर दिया जाए तो आराम से हर कोई दूसरी भाषा के जान सकता है। रास ग्रंथ गुजराती में प्रकाश गुजराती, कलश गुजराती, खटुती, लिपि एक है, सभी पढ़कर समझ जाते हैं। तो आप सोचिए गुजराती के कितने शब्द हैं। प्रथम शब्द है, युवान शब्द का प्रयोग बहुत शब्द का प्रयोग होता है, दिवस शब्द सब गुजराती में प्रयोग होते हैं, और सारे शब्द किसके हैं? संस्कृत के हैं। तो संस्कृत जब सृष्टि पैदा हुई है तब से चल रही है। इस देश में एक अरब चालीस करोड़ की जनसंख्या है और कम से कम एक करोड़ तो हिंदू हैं। एक करोड़ हिंदुओं में एक हजार संप्रदाय हैं, बारह सौ जातियां हैं। एक हजार संप्रदायों में कम से कम सात सौ संप्रदाय ऐसे हैं जो वेद पर श्रद्धा रखते हैं। यदि आप कहेंगे कि वेद झूठे हैं, वेद की हमें कोई आवश्यकता नहीं, संस्कृत की कोई आवश्यकता नहीं, तो कम से कम नब्बे पंचानवे करोड़ लोग की भावनाएं आहत होती हैं, वो हमारी बात क्यों सुनेंगे?
हमारा कार्य है ब्रह्मवाणी को फैलाना। हमारा कार्य है सांप्रदायिकता की कट्टर चादर, कट्टर सांप्रदायिकता की चादर ओढ़कर यदि हम संसार को कहेंगे कि हमारी वाणी सुनो, हमारे तारतम को मानो, हमारे परम धाम को मानो, तो कोई क्यों मानेगा? इसलिए जाको नाम है संस्कृत सो तो संशय ही के कृत, ये विद्वानों ने बनाई है और जानबूझ करके बनाई है। एक विद्वान थे जिनसे शास्त्रार्थ हो रहा था, उन्होंने भूल से गलती में कह दिया कुछ, परिणाम क्या हुआ? एक दूसरे विद्वान ने कहा कि स्वामी जी आपने गलत बोला है। कहा कि नहीं, मैंने सही बोला है। और अपनी गलत बात को सिद्ध करने के लिए व्याकरण का एक ग्रंथ ही लिख डाला जिसको मुग्धबोध व्याकरण कहते हैं, केवल अपने अहं की पुष्टि के लिए। वैसे ही चाहे वाणी हिंदी में हो, चाहे किसी भी भाषा में हो, हिंदुस्तानी भाषा में वाणी है, सबको सुगम जान के कहूंगी हिंदुस्तान, लेकिन हृदय में जो पक्षपात बैठा हुआ उसको कौन निकालेगा? चाहे अब ये देखिए, कुरान की एक एक आयत जो कुछ कहती और है, जैसे कुरान में सूरा बकर है, बकर का अर्थ क्या होता है? गाय। उसमें ये बताया गया है कि मनुष्य को चाहिए कि गाय की तरह सीधा बने, लेकिन इसका अर्थ ये क्या करेंगे कि गाय खानी चाहिए। शब्द कुछ और है और उसका उल्टा अर्थ करके, जैसे अर्शी अजीम में क्या होता है, किसी भी मौलाना के पास जाएंगे तो वो ये मानेंगे कि जन्नत में जाने पर हमें मांस खाने को मिलेगा, शराब मिलेगी मिलेगी, बहत्तर हूरें मिलेंगी। यदि यही सब करना है तो इस जन्नत का क्या लेना देना। लेकिन कुरान की आयतों में ऐसा कुछ नहीं लिखा है। लेकिन जितनी कुरान की टीकाएं पढ़ेंगे सब में यही सारी बातें लिखी मिलेगी और ये बातें जानबूझ करके कही जाती हैं। अर्थ में खींचातानी करके मोहम्मद साहब ने किसी को कुरान का अर्थ नहीं बताया। कहा कि जब इमाम मेहदी के रूप में स्वयं परब्रह्म की शक्ति आएगी प्राणनाथ जी के स्वरूप में, वो बताएगी कि कुरान में क्या कहा गया है। इसलिए वेद का अर्थ करने के लिए क्या कहा जाता है कि जो समाधि अवस्था में बैठेगा, समाधि को प्राप्त होगा, वही वेद अर्थ कर पाएगा। केवल व्याकरण के बल पर केवल नहीं हो सकता, केवल बौद्धिक चतुराई के बल पर नहीं हो सकता। मेरे कहने का ऐसे क्या है, हमारा ज्ञान सर ऊपर ही है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन इस ज्ञान को सबके हृदय में यदि बैठा बैठाना है तो उसी तरह से हमें अपने हृदय को पवित्र करना पड़ेगा। सबके लिए एक महान हृदय आशय रखना पड़ेगा कि ये संसार में भटके हुए प्राणी हैं, इनको अक्षरातीत के चरणों तक ले जाना है। तो ऐसा नहीं मैं कह रहा हूँ कि आप वेद का प्रवचन शुरू कर दीजिए, गीता का प्रवचन कीजिए, भागवत का प्रवचन, कथाएं शुरू कर दीजिए, ऐसा कभी नहीं करना है। किंतु उसका ज्ञान रखना आवश्यक है। जैसे एक इंजीनियरिंग का क्षेत्र है तो इस इंजीनियरिंग के क्षेत्र में कंप्यूटर की इंजीनियरिंग अलग होती है, कंप्यूटर में भी कई शाखाएं होती हैं और इंजीनियरिंग की न जाने कितनी शाखाएं होती हैं जिसमें अलग-अलग विभाग होते हैं। सारा संसार भौतिक विद्याओं को पढ़ रहा है, तो अध्यात्म के अंदर भी ज्ञान की प्रबलता होनी चाहिए। अध्यात्म ये नहीं कहता कि हम बुद्धि को पूर्णतया किनारे कर दें। यह सत्य है कि परब्रह्म की कृपा से ही ज्ञान का प्रकाश होता है। ज्ञान एक सागर है, जितना डूबेंगे उतना ही ऐसा लगेगा कि अभी और गहरा है, वो और गहरा है। और यही है ज्ञान की महानता। ज्ञान को आपने सीमाबद्ध कर दिया तो परिणाम क्या होगा? सीमा में तालाब होता है, कुछ समय के बाद उसका पानी खराब हो जाता है। सागर का जल बहता रहता है, नदी का जल बहता रहता है, कुएं का जल सीमित रहता है, लेकिन वो नीचे उसका जल जमीन के अंदर बहुत गहराई लिए होता है। तालाब का जल सीमित होता है तो देखते हैं कुछ महीनों के बाद बरसात में तो गंदा होता ही है, गर्मी और जाड़े में भी पीने के योग्य नहीं रहता। उसी तरह से आप ब्रह्मवाणी के ज्ञान को समझिए कि ये राज्य का दिया हुआ ज्ञान है। एते दिन त्रैलोक में होती बुद्ध सुबन, सो बुद्ध जी बुद्ध जागृत ले प्रगटे पूरी नवतन। वेद का ज्ञान आया लेकिन स्वप्न की बुद्धि में आया। नारायण के हृदय से वेदों का प्रकटन हुआ। नारायण के हृदय में ज्ञान कहाँ से आया? अव्याकृत से। उस ज्ञान को चार ऋषियों ने ग्रहण किया। समाधि अवस्था में कुछ अर्थ जानते थे, सारा अर्थ कोई नहीं जान पाया। इसी तरह से मोहम्मद साहब के तन से जो कुरान का ज्ञान अवतरित हुआ, मोहम्मद साहब ने राज्य से जो नब्बे हजार हरूफ बातें कही थी, उन बातों को कुरान में आयतों के रूप में अवतरित किया गया। लेकिन मोहम्मद साहब को आदेश नहीं था हकीकत और मारिफत के भेद बताने के लिए। आज संसार में न जाने लाखों मदरसे होंगे, करोड़ों लोग कुरान को पढ़ते हैं, लेकिन क्या कोई कुरान को पढ़कर ये बता सकता है कि परम धाम कहाँ है और अल्लाह ताला का दीदार किया कैसे होगा? सनंद की पहली चौपाई है, ढूंढे सबे मेराज को, सबे मेराज में सब, सो सबे मेराज जाहिर करी, सो सबे मेराज देखसी। अब प्राणनाथ जी के चरण कमल आई संसार में तो सब ए मेराज, दर्शन की रात्रि का खुलासा हुआ कि मोहम्मद साहब को अल्लाह ताला का दीदार कैसे हुआ, कैसे बातें हुई। ये सारे रहस्य कौन जानता है? ये वो जानते हैं जो तारतम वाणी का प्रकाश पाए। यदि हमारे पास कुरान का सामान्य ज्ञान नहीं होगा, वेद का सामान्य ज्ञान नहीं होगा, गीता का सामान्य ज्ञान नहीं होगा, हम केवल घृणा लेकर के बैठ जाएंगे कि ये तो गीता वाले हैं, ये वेद वाले हैं, ये दर्शन शास्त्र वाले हैं, तो बताइए हम उन तक ब्रह्मवाणी का प्रकाश कहाँ तक पहुंचा पाएंगे? विद्युत दमन काशी के बहुत बड़े विद्वान थे, उनको अहंकार हो गया था कि मेरे जैसा कोई विद्वान नहीं। अपनी पत्नी से उन्होंने कहा कि तुम मेरी आरती उतारो क्योंकि मैं अवतार हूँ, मेरे सामने ज्ञान में टिकने वाला कोई नहीं है। उनकी पत्नी सुंदर साथ थी, उन्होंने कहा कि पन्ना जाइए, यदि आप श्री जी के को नतमस्तक कर देंगे अपने ज्ञान के आगे तो मैं आपकी आरती उतारूंगी। और पूरी बैलगाड़ी पर ग्रंथों का बोझ लेकर के वो चलते हैं। पन्ना जी आते हैं, सात आठ साल की बच्चियां खेल रही होती हैं। मुकुंद दास जी खिसक जाते हैं कि मुझे ही टकराना पड़ेगा। विद्युत दमन के सामने टकराने वाला कोई नहीं था। श्री जी ने सात आठ साल की पांच छह बच्चियां खेल रही थी, उनके सिर पर हाथ रख दिया। अक्षरातीत का वरद हस्त जिसके ऊपर हो वो तो आप जानते हैं, कबीर जी ने भैंसे से वेद मंत्र पढ़वा लिया था, वो तो अक्षरातीत है। और वो बाहर गाने लगी, ना ईश्वर ना मूल प्रकृति, तादिन की कहूँ आपा बीती। विद्योद्दमन इतने महान विद्वान, विद्योद्दमनी उनका प्रसिद्ध ग्रंथ है जो सरसवा से प्रकाशित हुआ था कुछ वर्ष पहले। व्याकरण का बड़ा से बड़ा विद्वान उस ग्रंथ को पढ़ करके नतमस्तक हो जाता है। जब प्रश्नोत्तरी हुई विद्योद्दमन की उन बच्चियों से, तो उन बच्चियों से ही विद्योद्दमन ने हार मान ली कि ये जो बातें कह रही हैं कि ना ईश्वर ना मूल प्रकृति, तादिन की कहूँ आपा बीती, निज लीला ब्रह्म बाल चरित्र जाके इच्छा मूल प्रकृति। सोचा कि ये तो ज्ञान हमारे पास है ही नहीं, हमने मैंने जो कुछ पढ़ा है इन बच्चियों के ज्ञान के सामने नतमस्तक है और बिना शास्त्रार्थ किए श्री जी के चरणों में नतमस्तक हो जाते हैं। आप सोचिए कि यदि विद्युत दमन को उनके प्रश्नों का उत्तर नहीं मिलता और केवल ये कहा जाता कि हमारे सामने तुम क्या हो, त्रिगुण तो हमारी चरण रज है, तो कोई हमारी बात को क्यों ग्रहण करेगा। बीतक में प्रसंग आता है, श्री जी सत्रह माह सूरत में रहते हैं। श्याम जी और भीम जी दोनों संगे भाई हैं, दोनों वेदांत के विद्वान हैं। श्री जी के मुख से जब वेदांत के क्रंदन सुनते हैं और श्री जी जब बताते हैं कि ये सारा सागर मोह, ये सारा संसार मोह का सागर है और इसके परे बेहद है, बेहद के परे अक्षर है, तो उनका भ्रम टूट जाता है कि हम तो ईश्वर और प्रकृति तक ही जानते थे और इनका ज्ञान ही शुरू होता है कि महाप्रलय में जब ईश्वर नहीं रहते, प्रकृति नहीं रहती, उससे ऊपर से इनका ज्ञान शुरू होता है। जब अक्षरात परता परा की बात सुनते हैं तो वो भी नतमस्तक हो जाते हैं। वहाँ बल्लभाचार्य मत के विद्वान नतमस्तक होते हैं। भागवत के, वेदांत के, वेद के सारे रहस्यों का स्पष्टीकरण किसके तन से होता है? प्राणनाथ जी के स्वरूप से। तो आज यदि हमने एक सीमा बना ली कि हम किसी के ग्रंथ को नहीं मानेंगे तो वो हमारी बात को क्यों नहीं, क्यों मानेगा? इसलिए एक बात ध्यान में रखिए, जब हमें अंग्रेजी आती है तो गांव के लोगों के सामने खूब अंग्रेजी बोलते हैं। बेचारे गांव के लोगों को तो अंग्रेजी ज़्यादा नहीं आती, आती है कम चलाऊँ आती है, तो हम गौरवान्वित होते हैं। आप जानते हैं अंग्रेजी कितनी दरिद्री भाषा है। सूर्य के लिए इसके पास केवल एक शब्द है सन, दूसरा कोई शब्द नहीं। चंद्रमा के लिए एक शब्द है मून, पृथ्वी के लिए एक शब्द है अर्थ। और जानते हैं संस्कृत में पृथ्वी के लिए एक सौ एक शब्द पर्यायवाची हैं, चंद्रमा के लिए कम से कम पचास से ज़्यादा शब्द हैं। और संस्कृत में योग्यता है केवल चौदह शब्द याद कर लीजिए, उसकी व्याख्या समझ लीजिए, तो नए शब्दों की रचना स्वतः कर सकते हैं। वैदिक साहित्य में करोड़ों शब्द हैं और उसके बाद प्रश्न इच्छा लगा दी गई है कि जो शब्द चाहे नया शब्द बनाओ और खुद उसका अर्थ कर लो। आपको शब्दकोश डिक्शनरी रटने की आवश्यकता नहीं है। आप देखिए पीयूटी पुट होगा लेकिन बीयूटी पुट क्यों नहीं होगा? कोई नियम ही नहीं है। जिसने जो लिख दिया वही मान लिया गया। इसलिए एक दरिद्री भाषा को बोलकर हम इतना गौरवान्वित होते हैं कि हमें अंग्रेजी आती है। तो वैसे ही समझिए, जिन्होंने अपना सारा जीवन संस्कृत में लगाया है, जिन ऋषि मुनियों ने, जिन देवी देवताओं ने जीवन में संस्कृत पढ़ा है, जब मर्यादा पुरुषोत्तम राम होंगे तो भी तो संस्कृत बोलते होंगे। कृष्ण गीता किसमें कही? क्योंकि उसमें संस्कृत सबकी भाषा थी। आप करोड़ों लोगों की भावनाओं को आहत कर रहे हैं। यदि आप संस्कृत से घृणा करते हैं तो आप सोचिए इस देश की संस्कृत क्या है। मान लीजिए अरब में जाकर आप कहिए कि अरब के लोगों, आप सारी पृथ्वी का धन ले लो लेकिन अरबी भाषा को छोड़ दो, क्या वो छोड़ने के लिए तैयार होंगे? क्या अंग्रेज अंग्रेजी को छोड़ने के लिए तैयार होंगे या अमेरिकन अपनी भाषा को छोड़ने के लिए तैयार होंगे? हमारे मूल ग्रंथ कौन है? इस देश में जो सृष्टि का सबसे पहला ग्रंथ बना वेद, उसकी व्याख्या में ऋषियों ने तरह उपनिषद लिखे, दर्शन लिखे, ग्रंथ लिखे। और यदि हम कहते हैं कि ये सब झूठे हैं तो परिणाम क्या होगा? करोड़ों की भावनाओं की आस्था होती है। हाँ, उनको सत्य का प्रकाश नहीं है। वेद का रहस्य खुलेगा किसके द्वारा? तारतम वाणी के द्वारा। मुकुंद जी ने एक बहुत अच्छी पंक्ति बनाई है, ना खुले अकेले वेद से, ना खुले अकेले तारतम, वेद तारतम तो मिले तब खुले अंतर के, मिटे अंतर के भरम। हम सुंदर साथ जिन्होंने कभी वेद नहीं पढ़ा, दर्शन नहीं पढ़ा, उपनिषद नहीं पढ़ा, हम जानते हैं कि वाणी पढ़कर के हमें परम धाम का ज्ञान हो गया है, लेकिन शंकराचार्य तो नहीं जानते, मंडलेश्वर तो नहीं जानते, जो कुंभ के मेले में करोड़ों लोग इकट्ठे होते हैं वो तो नहीं जानते। उन तक हम अपनी बात कैसे पहुंचाएंगे? उन तक पहुंचाने के लिए यदि हम अंग्रेजी पढ़ सकते हैं तो आप संस्कृत मत पढ़िए, लेकिन केवल संस्कृत को कोसते रहेंगे कि ये हमारा धर्म नहीं है, तो आप सोचिए आप संसार को अपने ज्ञान का प्रकाश कैसे दे पाएंगे। यदि एक दरिद्री भाषा, जैसे कई ऐसे शब्द हैं जिसका अनुवाद अंग्रेजी में हो ही नहीं सकता है, क्योंकि अंग्रेजी का शब्दकोश इतना बड़ा नहीं है कि उस भाषा का वास्तविक अनुवाद हो सके। चेहरे की कांति के लिए क्या आप प्रयोग करेंगे? आप कह देंगे कि ग्लोरी, तो ग्लोरी तो चेहरे की कांति के लिए वास्तविक शब्द नहीं है। एक एक शब्द की जो व्याख्या का संबंध है तो वो साहित्य में मिलता है। हम ब्रह्मवाणी का प्रकाश संसार में फैलाएं, हमारे लिए संसार की सभी भाषाएं समान रूप से हों। हम अंग्रेजी भी जानते हैं, संस्कृत भी जानते हैं, अरबी फारसी भी जानते हैं, तो ये हमारी बौद्धिक सबलता को दर्शाता है। हम ब्रह्मवाणी की व्याख्या उन भाषाओं में करें ताकि सारे संसार को उसका प्रकाश मिल जाए। एक अरबी दिन भर में 5 बार नमाज पढ़ता है, उस बेचारे को नहीं पता, उसको सनंद का ज्ञान दे दीजिए, मार्फत सागर का ज्ञान दे दीजिए तो पागल हो बैठेगा। लेकिन यदि हम घृणा ही करते रहेंगे कि अरबी फारसी बेकार है, उर्दू बेकार है, सब बेकार है, चौपाइयाँ तो बहुत सरल हैं। प्रतिदिन आप दो-दो घंटा अध्ययन कीजिए, चार-चार घंटा अध्ययन कीजिए, तो अब तो राज्य की कृपा से वाणी की टीका 133 भाषाओं में गूगल पर उपलब्ध है। ज्ञानपीठ की वेबसाइट में 133 भाषाओं में कोई भी वाणी की टीका पढ़ सकता है। अरबी में, फारसी में, उर्दू में, रशियन में, चाइनीज में, कोरियन भाषा, किसमें जिसमें इच्छा हो रात से क़यामतनामा तक की टीका और पूरी बीतक की टीका पढ़ सकती है। आज वो संकुचितता का समय नहीं है कि एक छोटा सा संप्रदाय हम बना लें, केवल घंटी घड़ियाल को ही सब कुछ मान ले, तिलक लगा ले, कहेंगे कि हम तो सुंदर साथ हैं जी, हमारी वाणी है, हम केवल राज्य हमारे लेकर आए हैं, राज्य सबके लिए आए हैं, राज्य सारे ब्रह्मांड के हैं। ये बात आप याद रखिए। परम धाम के ब्रह्मसृष्टियों के लिए अवश्य आए हैं, इस तो ईश्वरीय सृष्टि के लिए भी आए हैं और सारे ब्रह्मांड को अखंड करने के लिए आए हैं। अब देखिए, चंदन का वृक्ष होता है तो पास में कीकड़ के का भी वृक्ष होगा, उसको भी सुगंधित कर देगा। आप परम धाम के ब्रह्मात्मा हैं तो अपने हृदय को विशाल बनाइए, अपने अंदर से घृणा घृणा के संस्कारों को निकाल दीजिए कि वेद गलत है। आप देखिए वाणी क्या कहती है, जो लो ताला खुले नहीं द्वार अथर्वन कतेब, किन न पाई तरफ हक बका ना कुछ खेल फरेब। अथर्ववेद के जब तक रहस्य नहीं खुले थे किसी को भी नहीं पता कि परम धाम कहाँ है। वेद एक पंक्ति में कह देता है, त्रिपाद ऊर्ध्व उदित पुरुषा, इस प्रकृति से परे चतुष्पाद विभूति है और उस त्रिपाद विभूति से परे परम धाम है। इतना स्पष्ट वाक्य जो कहता है तो उसके लिए हम कट शब्दों का प्रयोग नहीं कर सकते। मैं यही आशा करूंगा सुंदर साथ से, जैसे राज्य हमारे आराध्य हैं, हमारे प्राणेश्वर हैं, हमारे सर्वस्व हैं। हम मंच पर यदि किसी को कट शब्द कहेंगे कि राम ऐसे हैं, कृष्ण ऐसे हैं, हनुमान जी ऐसे हैं, तो क्या होगा? जो उनका भक्त है वो हमारी बात क्यों सुनेगा?
हमारी बात तो तब सुनेगा जब हम सकारात्मक रूप से देश देखेंगे और सबकी भावनाओं का सम्मान करते हुए, जैसे एक पतिव्रता पत्नी अपने पति पर ही अपना जीवन निछावर करती है, प्रेम उससे करती है, लेकिन देवर को अपशब्द तो नहीं बोलेगी, जेठ को अपशब्द नहीं बोलेगी, पड़ोसियों को अपशब्द नहीं बोलेगी। उसी तरह से आप परम धाम की ब्रह्मात्मा है तो ब्रह्मात्मा की गरिमा यही है कि ब्रह्मवाणी का केवल प्रकाश फैलाए। संसार के लिए संसार के प्राणी अज्ञान में फंसे हैं तो उनकी अज्ञानता की हंसी न उड़ाए, क्योंकि ये तो मोह का सागर है। यदि हमको भी ब्रह्मवाणी नहीं मिली होती तो हम सुंदर साथ भी पत्थरों पर सिर पटक रहे होते, हम सुंदर साथ भी वृक्षों से मन्नत मांग रहे होते, जैसे वो मांगते हैं हम भी मांग रहे होते हैं। इसलिए ये राज्य की कृपा है कि राज्य ने हमारे ऊपर अपार मेहर की है। बीच मर्जिया हो एक काढ़ी मुझे, जैसे गोताखोर समुद्र में डुबकी लगाकर मोतियों को चुनता है, वैसे ही राज्य ने मोह सागर में से हमें निकाला है, परम धाम की ब्रह्मवाणी का प्रकाश दिया है। इस ब्रह्मवाणी के प्रकाश को हम संसार की सभी भाषाओं में प्रकाशित करें, ताकि वो किसी भी भाषा में कोई जानने वाला हो ब्रह्मवाणी को आत्मसात करे। हिंदुस्तानी भाषा में दी गई है ताकि अनपढ़ से अनपढ़ व्यक्ति भी ब्रह्मवाणी को जान सके। इसलिए भाषाई विवाद खड़ा करने से अच्छा है, दूसरों के ग्रंथों को कट शब्द कहने से अच्छा है कि हम अपने हृदय को विशाल बनाएं, उस सूर्य की तरह, उस आकाश की तरह, उस गंगा की तरह। गंगा सभी गंदे नालों को अपने में समा कर, यहाँ तक कि नदियों के गंदे जल को भी आत्मसात करके स्वयं गंगा ही कहलाती है, कभी नाला नहीं कहलाती। उसी तरह से हम सूर्य से तो छोटे नहीं हैं, हमारा, हमारी जो गरिमा है सूर्य से भी महान है, क्योंकि सूर्य तो जड़ है, लेकिन सूर्य के प्रकाश बिना इस पृथ्वी पर जीवन संभव नहीं है। चरण रज ब्रह्मसृष्टि की खोज थके त्र, खोज थके त्रैगुण, कई विध करी तपस्या, यु कहवत वेद वचन। तो आप सोचिए, जब आप संसार को मुक्त देने आए हैं तो भाषाई विवाद में न पड़कर ब्रह्मवाणी के ज्ञान को सारे संसार के लिए प्रस्तुत करें, ताकि सारा संसार इस ज्ञान को ग्रहण करके धन धन हो सके। इसी में हमारी श्रेष्ठता है, इसी में हमारी गरिमा है। और यह ज्ञान जितना फैलेगा उतना ही राज्य कहेंगे कि परमधाम की ब्रह्मात्माओं तुम धन्य हो, मेरा वरदहस्त तुम्हारे ऊपर है। मेरा समय पूरा होता है। मैं आशा करता हूँ सब सुंदर साथ को मेरी बात पसंद आई होगी। ये पहला दिन है और जैसे जैसे कार्यक्रम बढ़ता जाएगा मुझे विश्वास है सुंदर साथ की संख्या और बढ़ेगी और सुंदर साथ ब्रह्मवाणी के ज्ञान से और अधिक लाभान्वित होंगे।